हेलो फ्रेंड्स, आज हम पढ़ेंगे the Battle Of Maldon, जिसे लिखा था एनोनिमस ने। एनोनिमस ने इसमें दो पक्षों की लड़ाई दिखाई है दोस्तों, जिसमें से एनोनिमस ने एंग्लो जैनोन के तरफ से लिखा है। इस वार को हम लोग कहेंगे दोस्तों एंग्लो जैनोन वॉर। एनोनिमस ने इसमें अपने पक्ष यानी एंग्लो जैनन को हीरो दिखाया है और विकिन मैरोंडर्स को अपना शत्रु बताते हुए यह Battle Of Maldon लिखा है। बेसिकली यह एक पोयम है दोस्तों, जिसकी समरी आज हम पढ़ेंगे। पर इसकी समरी जानने से पहले हमें ये जानना पड़ेगा कि एंग्लो जैनोन वॉर था क्या। बेसिकली दोस्तों यह एक वॉर है जो फिफ्टीन सेंचुरी एडी में लड़ा गया। यह इंग्लैंड का ग्यारहवां लड़ाई था ईयरली मिडिल एज में। एज में हर तरफ लड़ाइयाँ चल रही थी दोस्तों, इसलिए इंग्लैंड में इसे डार्क एज भी कहा जाता है। तो वार तो दोस्तों बहुत लंबी चली थी, पर इस पोयम में हम इस वार को वहीं तक देखेंगे जहां सन ऑफ एथलगर की मृत्यु हो जाएगी। एथलगर बेसिकली खुफिया आदमी है जो इस वॉर में इंग्लैंड के साथ था। स्टोरी थोड़ी कॉम्प्लिकेटेड लग रही होगी दोस्तों, इसलिए हम पहले कैरेक्टर लिस्ट आपको बता देते हैं। बैरथनथ, यह बेसिकली दोस्तों एंग्लो जैनोन यानी इंग्लैंड के तरफ से लीडर हैं। ये ऐसे वैसे लीडर नहीं है दोस्तों, जैसे बाहुबली पिक्चर में बाहुबली था ना कि वो हारा तो सब हारे, तो ए, इस युद्ध में इनका घोड़ा चोरी हो जाता है और चुपके से उसे छोड़ दिया जाता है, तो पूरा एंग्लो जैनोन आर्मी हारने लगती है। इसके बाद है किंग एथलरेड। राजा थे एंग्लो जैनोन के, पर ये युद्ध में नहीं गए थे क्योंकि उनका लीडर बैरुथनॉथ था। इसके बाद गॉड्रिक सन ऑफ ओडा, जो कि दोस्तों बैरुथनॉथ का घोड़ा चुराता है। चौथा गॉड्रिक सन ऑफ एथलरेड, इसी की मृत्यु के बाद यह पोयम खत्म हो जाएगी। स्टोरी के शुरुआत में दिखाया जाता है कि दोस्तों बैरुथनॉथ को गॉड माना जाता है और इन्हें कहा जाता है लॉर्ड बैरुथनॉथ। बैटल में दोस्तों लॉर्ड बैरोनॉथ जो हैं वो इंग्लैंड के रक्षक हैं, नेता हैं और इन्होंने विकिम मॉरंडर्स को अपने देश में आने से चुनौती दी और उससे लड़ने के लिए ये जाते हैं। यह बहुत ही साहसी हैं, इन्होंने बहुत सारे युद्ध जीते हैं, इसलिए इनके जो किंग हैं यानी एंग्लो जैनोन का जो किंग है दोस्तों किंग एथरनड, वह नहीं जाता है और लॉर्ड बैरोनॉथ को आगे करता है कि आप पहले देखें और अपने दुश्मनों से लोहा लें, उसके बाद जीत कर आएं, क्योंकि उनके सेना लॉर्ड बैरोनॉथ पे ज़्यादा विश्वास करते थे।
जब बैरनॉथ दोस्तों वहाँ तक पहुँच जाता है विकिंग्स के पास, विकिंग क्या करता है कि एक मैसेंजर भेजता है, एक दूत भेजता है। उस दूत का यह कहना होता है कि तुम यानी एंग्लो ज़ेनॉन आर्मी, तुम अपने घुटने टेक दो, हमारे अधीनता स्वीकार कर लो तो यह युद्ध रुक जाएगा। बैरनॉथ को इस पे बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है और वो कहता है कि हम तुम्हारा गुलाम बनकर रहे। बैरनॉथ किंग एथरनेट से आज्ञा लेता है और युद्ध के लिए चल देता है। इधर विकिंग जो है वो एक द्वीप में खड़ा हो जाता है कि एंग्लो जेनॉन का ही द्वीप होता है, उनकी रेखा के अंदर आ जाता है और बैनॉथ से युद्ध करना प्रारंभ हो जाता है। बैरनॉथ जो होता है दोस्तों, यह सिर्फ एक अच्छा लीडर नहीं बल्कि एक अच्छा आदमी भी होता है। यह अपनी सेना को आगे कर देता है और कहता है जाओ लड़ो। पर इसमें एक डरपोक सैनिक भी होता है जिसका नाम है दोस्तों गॉन्ट्रिक सन ऑफ ओडा, जिसके बारे में मैंने आपको पहले बताया है। इतना डरपोक होता है दोस्तों कि यह बैनरनॉथ का घोड़ा चोरी कर लेता है और उसे छोड़ देता है ताकि दूसरे सैनिक यह सोचें कि इनका तो राजा ही मर गया और अपने सैनिक का मनोबल कम हो जाए, क्योंकि वह यह सोचेंगे कि उनका राजा, उनका रक्षक ही मर गया। नॉथ का घोड़ा रेगिस्तान की तरफ दौड़ता हुआ आगे बढ़ जाता है। फिर बैनौत चिल्ला कर कहता है मैं अभी हूँ। इससे उनके सैनिकों का मनोबल वापस लौटता है और वो जो हारने लगे थे वो जीतने लगते हैं। सब हो ही रहा होता है दोस्तों की तभी खबर आती सन ऑफ एथेगर विकिंग के पिंड में पहुंचकर मर गया, यानी विकिंग भी मर जाता है और राजा का बेटा सन ऑफ एथेगर भी मारा जाता है और यह युद्ध यहीं पे रोक दिया जाता है। इस पोयम में इतनी ही कहानी दी गई है दोस्तों। अगर आपको यह कहानी जाननी हो एंग्लो ज़ेनॉन वॉर तो नीचे कमेंट करें, हम ज़रूर बनाएंगे। अगर आपको मेरी एक्सप्लेनेशन अच्छी लगी हो तो please subscribe, like and.